Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me. You
हाँ जी दोस्तों, मैंने आपको Oppo Reno 7 Pro इसकी मैंने आपको एक कंप्लीट अनबॉक्सिंग वीडियो दी थी, कल ही दी थी ना, जो काफी मजेदार आपका प्यार वहां पे आया है। और OnePlus 9RT जो कि OnePlus का एक लेटेस्ट स्मार्टफोन है, लगभग इसी प्राइस सेगमेंट का, जिसकी मैंने आपको वीडियो दी थी, इसे मैंने टेस्ट भी किया था अपने लेवल पे। इन दोनों के अंदर दोस्तों काफी तगड़ा कंपटीशन है, ऐसा मुझे लगता भी है। मार्केट के अंदर बात चल रही है, मार्केट के अंदर जो कस्टमर्स है वो कंफ्यूज है, और हमारी कुछ वीडियो पे लेटेस्ट कमेंट्स भी ऐसी आ रही है कि भाई Reno 7 Pro लें या फिर OnePlus का 9RT लें। जो हमारे रेगुलर व्यूवर्स है दोस्तों, Android Guruji फैमिली के मेंबर्स है, उन्हें अच्छे से पता है, लेकिन मैं जो नए व्यूवर्स है उन्हें बता दूं कि हमने Reno 7 Pro को कंप्लीट यूज किया है। अभी उसकी Camera टेस्टिंग चल रही है, गेमिंग टेस्ट होगा, speed test होगा, सब कुछ होगा, इसलिए वो स्मार्टफोन अभी थोड़ा सा बिजी है, लेकिन यूज मैंने किया है। और अगर आप Android Guruji फैमिली के मेंबर नहीं है ना, तो बन जाइए दोस्तों। लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबाइए, बेल आइकन को ऑल पर सेट कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। Android Guruji फैमिली में आपका स्वागत है। हम बात करते हैं कि भाई Reno 7 Pro या फिर OnePlus 9RT, इनमें से कौन सा बेस्ट वैल्यू फॉर मनी हमारे लिए हो सकता है। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आपका स्वागत है Android Guruji में। अगर आप चैनल पर नए हैं, unboxing, review, comparison, GIVEAWAY के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पर सेट कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। सबसे पहला सवाल कि दोनों की बिल्ड क्वालिटी कैसी है, और दोस्तों दोनों की बिल्ड क्वालिटी है ना वो काफी जबरदस्त है। Reno 7 Pro मुझे लगता है कि Reno सीरीज का सबसे ज्यादा खतरनाक दिखने वाला स्मार्टफोन है। 180 ग्राम का है, मेटल फ्रेम है दोस्तों, पूरा इसे बॉक्सी बनाया गया है। पीछे आपको पेंडा ग्लास मिलता है और ग्लास के अंदर भी है ना आपको थर्ड जनरेशन क्रिस्टल लाइनिंग मिलती है, जो कि मतलब इतना कमाल लगता है दोस्तों क्रिस्टल लाइनिंग। अगर आप फोन को यूं थोड़ा सा यूं शेक करते हो ना हाथ के अंदर, लाइट के अंदर, इतना गजब लगता है ना दोस्तों, प्रीमियम फील और मजबूती के साथ में। OnePlus 9RT की बात की जाए, लेकिन जो ब्लैक कलर है दोस्तों वो काफी तकड़ा है। हैकर ब्लैक कलर आता है इसका, OnePlus का तकड़ा कलर दोस्तों, थोड़ा सा भारी है, 200 ग्राम का है, ग्लास बैक है दोस्तों, यहां पर है ना बिल्कुल मैट है, दोनों मैट है, उंगलियों के निशान दोनों के अंदर ही नहीं आते हैं। ऑलराइट, यहां पर भी आपको मेटल का फ्रेम मिलता है और लगभग बिल्ड क्वालिटी दोस्तों दोनों की काफी प्रीमियम है। ये यूजर टू यूजर यहां पर फर्क पड़ेगा भाई आपको बिल्ड क्वालिटी कौन सी चाहिए, कौन सा आपको फोन लेना है। मेरे हिसाब से जब मैं आपको दोनों को एक कंपेयर बता रहा हूं तो दोनों स्मार्टफोन हाथ में काफी प्रीमियम लगते हैं। दोनों के अंदर आपको बैक ग्लास मिलता है और मेटल का फ्रेम मिलता है। Reno 7 Pro एकदम बॉक्सी है, ये यहां पर फर्क है। दोनों के अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं और दोनों में आपको आईपी रेटिंग नहीं मिलती है। That's it, complete build quality खत्म। चलिए दोस्तों, सवाल आता है डिस्प्ले का, और डिस्प्ले के अंदर यहां पर एक बाइंग डिसीजन हमारा वेरी कर सकता है। डिस्प्ले के अंदर मैं कहूंगा कि दिन और रात का फर्क है। कैसे? Reno 7 Pro ये आपको देता है 6.55 इंच की FHD plus super AMOLED 90 hertz के साथ में HDR10 plus का सपोर्ट है, 920 नीट्स की आपको पीक ब्राइटनेस पीक मिलती है और 93% आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलता है और 240 हर्ट्ज की आपको टच सैंपलिंग रेट मिलती है, एक नॉर्मल टच सैंपलिंग रेट। लेकिन जो OnePlus 9RT है दोस्तों, इसने डिस्प्ले के अंदर काफी खतरनाक काम किया है। 6.62 इंच की FHD plus E4 AMOLED, Samsung की एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी E4 AMOLED आपको मिलता है, 120 हर्ट्ज के साथ में मिलती है दोस्तों। HDR10 plus का सपोर्ट है, 1300 नीट्स की आपको ब्राइटनेस पीक मिलती है, यानी कि जो ब्राइटनेस पीक है वो रेनो से ज्यादा है। इसके अलावा यहां पर आपको नॉर्मल 360 हर्ट्ज की टच सैंपलिंग रेट मिलती है जो कि रेनो से ज्यादा है, लेकिन आप गेमिंग करते वक्त या फिर हैवी यूज के अंदर इसे 600 हर्ट्ज तक टच सैंपलिंग रेट को कन्वर्ट कर सकते हैं। 600 हर्ट्ज की टच सैंपलिंग रेट, वाओ! अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं दोस्तों तो आपका इतना बटरी स्मूथ एक्सपीरियंस आएगा ना वहां पे कि आप Reno 7 Pro के अंदर उतना अच्छी तरीके से एक्सपीरियंस नहीं ले पाएंगे। तो डिस्प्ले के मामले में OnePlus 9RT काफी बेहतर है। क्यों? E4 AMOLED, 120 hertz की रिफ्रेश रेट, 1300 निट्स की ब्राइटनेस पीक, 360 हर्ट्ज की touch sampling rate, plus gaming board के अंदर जाने के बाद में 600 हर्ट्ज की टच सैंपलिंग रेट। तो एकदम क्लियर कट बात है, as a customer, as a reviewer मैं बताऊंगा कि OnePlus 9RT की डिस्प्ले बेहतर है। Reno 7 Pro की डिस्प्ले भी दोस्तों काफी मजेदार है, वो अपनी जगह पर मजेदार है, लेकिन अगर आप कंपेयर कर रहे हो ना उस केस के अंदर वो यहां पे नहीं टिक पाएगी। चलिए दोस्तों अब सवाल आता है परफॉर्मेंस का। Reno 7 Pro के अंदर मैं लगभग दो दिन से गेमिंग कर रहा हूं। OnePlus 9RT के अंदर मैंने 5-6 घंटे गेमिंग करके देखी थी जब ये स्मार्टफोन मेरे पास में आया था। Reno 7 Pro यहां पर आपको मिलता है MediaTek Dimensity 1200 Max, 6 nm fabrication पे आधारित है दोस्तों। पावर एफिशिएंट है, एनर्जी काफी तकड़ी देता है, हीटअप को काफी हद तक कंट्रोल रखता है। दो यहां पर वेरिएंट है, आठ एक सौ अट्ठाईस, बारह दो सौ छप्पन जीबी के, L P D D R four X RAM, U F S three point one के साथ में। एंटुटू बेंचमार्क लगभग लगभग 6 लाख का एक 5G ready smartphone है। यहां पर आपको 10 5G band मिलते हैं। अल्ट्रा हाई सेटिंग्स पर आप बहुत तकड़ी तरीके से आप गेमिंग कर सकते हैं, कोई तरह की दिक्कत नहीं आती है, एकदम बटरी स्मूथ एक्सपीरियंस रहता है। लेकिन OnePlus 9RT यहां पर आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon triple eight, और ट्रिपल एट को दोस्तों कौन नहीं जानता, एकदम गर्मा गर्मी वाला माहौल बना के रखता है। ट्रिपल एट सबसे गर्म होने वाला प्रोसेसर है, सिक्स एन एम फैब्रिकेशन पे आधारित है, आठ एक सौ अट्ठाईस, बारह दो सौ छप्पन जीबी का। दोनों स्मार्टफोन एंड्रॉइड 11 पे आपको आउट ऑफ द बॉक्स मिलते हैं। एंटुटू बेंचमार्क सात लाख चालीस हजार से ऊपर मिलता है। फाइव जी रेडी है दोस्तों, यहां पर आपको आठ फाइव जी बैंड मिलते हैं। अल्ट्रा हाई सेटिंग्स पर आप यहां पर गेमिंग कर सकते हैं। और यहां पर ये Reno 7 Pro से अलग क्यों है या फिर बेहतर क्यों है, क्योंकि गेमिंग के अंदर जब बात करते हैं ना परफॉर्मेंस की, तो आप इसे गेम मोड को ऑन करके जो बूस्ट मोड इसे बोलते हैं ना, 600 हर्ट्ज की आप टच सैंपलिंग रेट को ले सकते हैं। 59% बड़ा आपको वेपर कूलिंग चैम्बर मिलता है दोस्तों, क्योंकि ट्रिपल एट प्रोसेसर गर्म होता है, इसके अंदर हमें लगाना भी है, तो 59% आपको बड़ा कूलिंग चैम्बर बना दिया, तो ये लगभग 5 डिग्री तक आपके स्मार्टफोन को ठंडा रखता है। सवाल यह है कि दोनों में से बेहतर कौन सा है। देखिए दोस्तों, अगर आप हैवी यूज करते हैं, आप डे टू डे लाइफ के अंदर यूज करते हैं और नॉर्मल गेमिंग करते हैं, तो आपका काम दोनों में हो जाएगा, कोई तरह की दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर आप एक बहुत ज्यादा हैवी ड्राइवर हैं, आप वीडियो एडिटिंग वगैरह भी करते हैं, बहुत ज्यादा गेमिंग भी करते हैं, एक हैवी यूज करते हैं, उस केस में आपको OnePlus 9RT लेना चाहिए। एकदम सिंपल सी बात है। डिस्प्ले और परफॉर्मेंस के बाद में सवाल आता है Camera का। Camera की बात की जाए, Reno 7 Pro ये आपको देता है 50 मेगापिक्सल्स का सोनी IMX 766 के साथ में, 8 का अल्ट्रा वाइड, 2 का मैक्रो और सेल्फी Camera 32 मेगापिक्सल्स का। यहां पे कमी मुझे क्या लगी कि आपको 4K 30 FPS मिलता है दोस्तों, 60 फ्रेम पर सेकंड का ऑप्शन नहीं मिलता है। Camera ऐप में आपको साथ साथ दिखा रहा हूं, FHD के साथ में आप 60 फ्रेम पर सेकंड में रिकॉर्डिंग कर पाते हैं। सेल्फी के अंदर आपको 4K का सपोर्ट नहीं मिलता है, 180p पे 30 फ्रेम पर सेकंड, that's it. लेकिन दोस्तों रेनो के अंदर आपको बहुत सारे तकड़े तकड़े ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि बोके फ्लेयर इफेक्ट हो गया, पोर्ट्रेट हो गया, ये सब जो चीजें ना दोस्तों, ये आपको रेनो निकाल के देता है। मैं यहाँ पर कुछ Camera सैंपल्स भी शो कर रहा हूं जो कि Reno 7 Pro के हैं। आप देखिए दोस्तों, इसकी डिटेल है, जो डायनेमिक रेंज है, जो कलर्स है, जो सेचुरेशन है, काफी बैलेंस है, मुझे काफी अच्छी लगती है। लेकिन अगर हम बात करते हैं 9RT की, सेम Camera है दोस्तों, 50 मेगापिक्सल्स का सोनी IMX 766, ultra wide है यहां पर 16 मेगापिक्सल्स का, 2 का मैक्रो, 4K 60 frame पर सेकंड पे, यानी कि अल्ट्रा वाइड आपको एक तो ज्यादा मिल गया और अल्ट्रा वाइड है ना, ये रियल लाइफ के अंदर हमारे काम आता है। तो OnePlus ने अच्छा काम किया है। 4K के साथ में 60 FPS, जो कि रेनो के अंदर 30 फ्रेम पर सेकंड है, यहां पर 60 FPS है, थोड़ा सा बेहतर बनाता है। सेल्फी Camera 16 मेगापिक्सल्स का, 180 के साथ में 30 फ्रेम पर सेकंड पे, दैट्स इट. ये है मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस जो कि मैंने Camera के अंदर देखा है, पाया है और जो भी मैंने आजमाया है, मेरा एक्सपीरियंस। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं एक साइड बाय साइड सिर्फ और सिर्फ Camera की वीडियो लेके आऊं दोस्तों, तो वीडियो को लाइक भी कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको अगर ऐसी वीडियो चाहिए तो मैं डेफिनेटली आपके लिए लेके आ सकता हूं। आपसे हम बात करते हैं मेरे पर्सनल ओपिनियन की दोनों स्मार्टफोन को देखते हुए, जहां पर हमें पता है कि OnePlus 9RT तीन हजार रुपए महंगा है, लगभग तीन हजार रुपए। बिल्ड क्वालिटी दोनों की दोस्तों एग्जैक्ट सेम है, काफी परफेक्ट है, सिर्फ कर्वी और बॉक्सी का फर्क है, ये आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। डिस्प्ले OnePlus 9RT की काफी तकड़ी है और मैं एकदम इन शॉर्ट ये कहूंगा दोस्तों कि अगर आप एक हैवी यूजर हैं, आपको एक हैवी परफॉर्मेंस, हैवी गेमिंग करनी है ना, तो आपको OnePlus 9RT लेना चाहिए। परफॉर्मेंस के साथ साथ जो डिस्प्ले है ना वो दोनों कंबाइन काम करती है, है ना। तो OnePlus 9RT यहां पर बेहतर हो सकता है, सिर्फ उस केस में कि आपको एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक फोन चाहिए। लेकिन अगर आप एक ऑलराउंडर हैं, आपको एक तकड़ा फोन चाहिए जिसके अंदर सब कुछ बेहतर हो और थोड़ा सा सस्ता भी हो, उस केस में दोस्तों Reno 7 Pro मेरे हिसाब से काफी बेहतर है। अगर आप 4-5 घंटा गेमिंग भी करते हैं कोई दिक्कत नहीं आती है। और जानकारी चाहिए तो आप मेरी अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियो जाके देख सकते हैं, कंप्लीट जानकारी मैंने वहां पे शेयर की है। वीडियो दोस्तों आपने यहां तक देखी है, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Android Guruji फैमिली में आपका स्वागत है। हमारे चैनल पर दोस्तों गिव अवे लाइव है, अगर आप नए हैं और आपने पार्टिसिपेट नहीं किया है, पार्टिसिपेट कीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। वीडियो को दोस्तों लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। कीप वॉचिंग, कीप शेयरिंग। जय हिंद।